नमस्कार, VKBNews की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। एक ट्वीट करके अमिताभ बच्चन ने अपने फैंस को चिंता में डाल दिया है। ट्वीट किया है कि दिल की धड़कनें बढ़ गई है और चिंता हो रही है, उम्मीद है सब ठीक होगा। तो मंत्री नवाब मलिक मुंबई के जेजे अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद फिर ईडी दफ्तर में होंगे। पेट दर्द की शिकायत के बाद उन्हें जेजे अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। वहीं स्टेट फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी में डीएनए जांच में पुष्टि हुई है कि maharashtra बीजेपी के माइनॉरिटी सेल के वाइस प्रेसिडेंट हैदर आजम की पत्नी एक भारतीय है, बांग्लादेशी नहीं। इस बीच प्रदेश सरकार ने राज्यसभा सांसद छत्रपति संभाजी राजे के अनशन को खत्म कराने के लिए कोशिश तेज कर दी है। उधर दिशा सालियान की मौत को लेकर की गई टिप्पणियों के मामले में विधायक बेटे नितेश राणे के खिलाफ मुंबई के मालवणी पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज की गई है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अभिनेता अमिताभ बच्चन की उम्र तकरीबन 80 साल हो चुकी है, लेकिन इस पड़ाव पर भी वो काम करने को लेकर कोई समझौता नहीं करते हैं। अमिताभ बच्चन इस उम्र में भी 12-12 घंटे तक लगातार काम करते रहते हैं। कई लोगों के लिए वो प्रेरणा स्रोत भी है। भगवान का दर्जा देने वालों की भी कमी नहीं है। अनेकों प्रशंसक ऐसे हैं जो उनकी पूजा करते हैं। हाल ही में एक ट्वीट करके अमिताभ बच्चन ने अपने फैंस को चिंता में डाल दिया है। ट्वीट किया है कि दिल की धड़कनें बढ़ गई है और चिंता भी हो रही है, उम्मीद है कि सब ठीक होगा। अमिताभ बच्चन ने हाथ जोड़ने वाले इमोजी बनाते हुए अपने ट्वीट में बस इतना ही लिखा है। महानायक का ये ट्वीट देखकर फैंस चिंता में आ गए हैं और उनसे ऐसा करने की वजह पूछने लगे। अमिताभ बच्चन की तबीयत का हाल जानने के लिए फैंस बेताब नजर आए। क्या वाकई अमिताभ बच्चन की सेहत ठीक नहीं है या फिर मामला कुछ और ही है? इस बारे में अभी और जानकारी आने तक का इंतजार करना होगा। वर्क फ्रंट की बात करें तो इस उम्र में भी उनके पास प्रोजेक्ट्स की कोई कमी नहीं है। इस वक्त भी बॉलीवुड के कई सौ करोड़ रुपए अमिताभ बच्चन के ऊपर दाव पर लगे हुए हैं। अमिताभ बच्चन की आने वाली फिल्मों की बात करें तो वो जल्द ही फिल्म झुंड, रनवे 34, गुड बाय, ऊंचाई, प्रोजेक्ट के और बटरफ्लाई जैसी फिल्मों में काम करते नजर आएंगे। मंत्री नवाब मलिक मुंबई के जेजे अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद फिर ईडी दफ्तर में होंगे। बता दें कि नवाब मलिक को पेट दर्द की शिकायत के बाद जेजे अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। दाऊद इब्राहिम मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किए गए मलिक को अदालत ने 3 मार्च तक ईडी की कस्टडी में भेजा था। उनकी बहन डॉक्टर सईदा खान ने बताया था कि नवाब मलिक को डायबिटीज, हाइपरटेंशन।
किडनी और लीवर संबंधित शिकायतें थी। बीते वर्ष उनकी स्टोन की सर्जरी भी हुई थी। सईदा खान ने बताया कि पेशाब से ज्यादा खून जाने को लेकर उन्हें सवेरे जांच के लिए जेजे अस्पताल में लाया गया था। बचाव पक्ष के तमाम दलीलों को दरकिनार करते हुए पीएमएलए कोर्ट के जज ने अपने आदेश में कहा कि प्रथम दृष्टया ये साबित होता है कि इस प्रॉपर्टी पर नवाब मलिक का स्वामित्व है। ऐसे में बचाव पक्ष की ये दलील कि नवाब मलिक पर पीएमएलए के तहत मामला नहीं बनता है, ये गलत है। सूत्रों के मुताबिक नवाब मलिक ईडी के अधिकारियों को जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, बल्कि उन्हें डरा धमका रहे हैं। ईडी सूत्रों की माने तो कुर्ला लैंड डील में नवाब मलिक के बेटे फराज पूरी तरह से शामिल थे। इस सेल डीड में 55 लाख रुपए देने के बाद हसीना पारकर के दक्षिण मुंबई स्थित घर पर उन्होंने हस्ताक्षर भी किए थे। ये डील साल 1999 से 2003 के बीच में हुई थी। maharashtra बीजेपी के माइनॉरिटी सेल के वाइस प्रेसिडेंट हैदर आजम की पत्नी एक भारतीय है, बांग्लादेशी नहीं। इस बात की पुष्टि स्टेट फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी में हुई डीएनए जांच में हुई है। आजम की पत्नी रेशमा खैराती खान के ऊपर ये आरोप था कि उन्होंने फर्जी दस्तावेजों की मदद से भारतीय पासपोर्ट हासिल किया है। रिपोर्ट में पाया गया है कि उनके माता-पिता भी भारतीय हैं और उनका ताल्लुक बिहार से है। रेशमा के दादाजी पुलिस विभाग में थे। इस मामले के आरोपियों में से एक आईपीएस ऑफिसर देवेन भारती भी थे। उनके ऊपर ये आरोप था कि उन्होंने रेशमा खान के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं की थी, जबकि मुंबई की स्पेशल ब्रांच ने इस बाबत उन्हें पत्र भी लिखा था, जिसमें इस बात का जिक्र था कि रेशमा ने फर्जी दस्तावेजों के जरिए इंडियन पासपोर्ट हासिल किया है। साल 2015 में पुलिस इंस्पेक्टर दीपक कुरुलकर ने यह आरोप लगाया था कि रेशमा खान एक बांग्लादेशी नागरिक है। इस बारे में उन्होंने एक प्राथमिक जांच भी की थी। उन्होंने इस बारे में पश्चिम बंगाल के रिकॉर्ड एंड कॉपिंग सेक्शन को भी एक पत्र लिखा था और ये मांग की थी कि रेशमा खान के बर्थ सर्टिफिकेट की जांच की जाए, जो 24 परगना पश्चिम बंगाल से जारी किया गया था। उस जन्म प्रमाण पत्र में रेशमा की जन्मतिथि 1 जनवरी उन्नीस सौ उनासी थी। कुरुलकर के मुताबिक जन्म प्रमाण पत्र में कुछ छेड़छाड़ की गई थी। प्रदेश सरकार ने राज्यसभा सांसद छत्रपति संभाजी राजे के अनशन को खत्म कराने के लिए कोशिश तेज कर दी है। संभाजी राजे मराठा आरक्षण समेत विभिन्न मांगों को लेकर शनिवार से आजाद मैदान में अनशन पर बैठे हैं। रविवार को अनशन के दूसरे दिन प्रदेश के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने संभाजी राजे से मुलाकात की। गृह मंत्री ने कहा कि मैंने संभाजी राजे से मराठा समाज की विभिन्न मांगों को लेकर चर्चा की है। अब मैं मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और उप मुख्यमंत्री अजित पवार के सामने संभाजी राजे की मांगों को रखूंगा। इसके बाद सरकार विभिन्न मांगों के संबंध में उचित फैसला करेगी। वलसे पाटिल ने कहा कि हमारी कोशिश संभाजी राजे के अनशन को जल्द से जल्द खत्म कराने की है, जबकि संभाजी राजे ने कहा कि वलसे पाटिल के यहाँ पर आने से सरकार के साथ चर्चा का द्वार खुल गया है, लेकिन हमारी मांगों के बारे में सरकार जो भी फैसला लेगी उसको लिखित रूप में देना होगा, क्योंकि इससे पहले के आंदोलन में सरकार ने मुझे दो महीने में मांगों पर विचार करने का आश्वासन दिया था, लेकिन सरकार ने मराठा समाज की मांगों पर अब तक कोई फैसला नहीं लिया है। इस दौरान मराठा क्रांति मोर्चा के पदाधिकारियों ने संभाजी राजे के स्वास्थ्य को लेकर राज्य सरकार को चेतावनी दी है। पदाधिकारियों ने कहा कि यदि संभाजी राजे की तबीयत बिगड़ी तो कानून व्यवस्था संभालने की जिम्मेदारी सरकार की होगी।
दिशा सालियान की मौत को लेकर की गई टिप्पणियों के मामले में केंद्रीय मंत्री नारायण राणे और उनके विधायक बेटे नितेश राणे के खिलाफ मुंबई के मालवणी पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज की गई है। राज्य महिला आयोग के निर्देश और दिशा की मां वसंती सलियान की शिकायत के आधार पर पुलिस ने दोनों के खिलाफ मानहानि समेत दूसरी संबंधित धाराओं के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। दरअसल नारायण और नितेश राणे ने दावा किया था कि दिशा ने आत्महत्या नहीं की थी, बल्कि दुष्कर्म के बाद उनकी हत्या की गई थी। दिशा जिस कंपनी में काम करती थी वह अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत से जुड़ा काम देखती, इसलिए दिशा की मौत और अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत से जोड़ा जा रहा था। दोनों के बयान के बाद दिशा के माता-पिता ने बेटी और परिवार को बदनाम करने का आरोप लगाते हुए राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष रूपाली चाकणकर से मिलकर मामले में शिकायत की थी और कार्रवाई करने की मांग की थी। इसके बाद महिला आयोग ने पुलिस से प्राथमिक जांच के बाद दो दिनों के भीतर रिपोर्ट देने को कहा था। चाकणकर ने रविवार को पुलिस की रिपोर्ट ट्वीट करते हुए लिखा कि मंत्री राणे ने दावा किया था कि दिशा के साथ दुष्कर्म कर उसकी हत्या की गई थी, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक दिशा के साथ दुष्कर्म नहीं हुआ था और वह न ही गर्भवती थी। मौत के बाद भी बेटी को बदनाम किए जाने से नाराज दिशा के माता-पिता ने राज्य महिला आयोग से शिकायत की थी। इसके आधार पर पुलिस को कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए थे।
कोरोना की चौथी लहर जिम्बाब्वे में शुरू हो गई है। शोधकर्ताओं के अनुसार देश में चौथी लहर 22 जून 2022 से शुरू होने के आसार है। तो रूस यूक्रेन की जंग के बीच कल यानी 1 मार्च को एलपीजी सिलेंडर के नए रेट जारी होंगे। इसी बीच तेलंगाना में अगले चुनाव के लिए सीएम के चंद्रशेखर राव की तेलंगाना राष्ट्र समिति चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की सेवाएं लेने पर विचार कर रही है। वहीं माना जा रहा है कि चुनावी दौर में ही सरकार डीए एरियर को लेकर कोई बड़ा अपडेट दे सकती है। अगर 18 महीने का पेंडिंग डीए का पेमेंट किया गया तो कई सरकारी कर्मचारियों के अकाउंट में 2 लाख रुपए से भी ज्यादा मिल सकते हैं। उधर जानकारी के अनुसार केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, ज्योतिरादित्य सिंधिया, किरण रिजिजू व जनरल वीके सिंह को यूक्रेन के पड़ोसी देशों में भेजा जा सकता है। ये मंत्री निकासी मिशन के लिए अन्य देशों के साथ समन्वय स्थापित करेंगे। तो देश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोविड 19 की तीसरी लहर के वेरिएंट ओमिक्रॉन का असर धीमा पड़ने के बाद अब चौथी लहर को लेकर भी कयास लगने लगे हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के गणित और सांख्यिकीय विभाग के शोधकर्ताओं ने गासियन वितरण प्रणाली के आधार पर आकलन करके चौथी लहर आने का पूर्वानुमान बताया है। उनके अनुसार कोरोना संक्रमण का पहला मामला विश्व में पहली बार दिसंबर 2019 में सामने आया था। इसके बाद सभी देश वायरस के संक्रमण का शिकार होने लगे। जिम्बाब्वे और भारत में तीसरी लहर के आंकड़े लगभग एक समान थे। वर्तमान में जिम्बाब्वे में चौथी लहर शुरू हो गई है। इसी वजह से जिम्बाब्वे के डाटा को आधार मान विभाग की टीम ने गासियन वितरण मिश्रण प्रणाली का प्रयोग कर भारत में चौथी लहर का आकलन किया है। सांख्यिकीय गणना के आधार पर सामने आया है कि भारत में कोविड 19 की चौथी लहर प्रारंभिक डाटा मिलने की तिथि से 936 दिन बाद आ सकती है।
चूँकि प्रारंभिक डाटा 30 जनवरी 2020 को सामने आया था, लिहाजा चौथी लहर 22 जून 2022 से शुरू होने के आसार है। यही नहीं, चौथी लहर 23 अगस्त को अपने चरम पर पहुंच सकती है और 24 अक्टूबर को समाप्त हो सकती है। भारत के साथ ही अन्य देशों के डाटा पर भी इसी पद्धति का उपयोग करके चौथी लहर की भविष्यवाणी की जा सकती है। रूस यूक्रेन की जंग के बीच कल यानी 1 मार्च को एलपीजी सिलेंडर के नए रेट जारी होंगे। 6 अक्टूबर 2021 के बाद से घरेलू एलपीजी सिलेंडर न तो सस्ता हुआ है और न ही महंगा। अलबत्ता इस दौरान कच्चे तेल की कीमतें 102 डॉलर प्रति बैरल के पार चली गई है। हालांकि इस दौरान कमर्शियल सिलेंडर की कीमतों में अच्छा खासा बदलाव देखने को मिला। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव को लेकर नॉन सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर की कीमतों में कई महीने से राहत है। कच्चे तेल के दाम में 102 डॉलर प्रति बैरल पार होने के बावजूद 6 अक्टूबर 2021 से घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ है। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि चुनाव बाद यानी 7 मार्च के बाद कभी भी गैस के दाम 100 से 200 रुपये प्रति सिलेंडर से अधिक बढ़ सकते हैं। हालांकि अक्टूबर 2021 से 1 फरवरी 2022 के बीच कमर्शियल सिलेंडर के दाम 170 रुपये बढ़े हैं। दिल्ली में 1 अक्टूबर को कमर्शियल सिलेंडर का दाम सत्रह सौ छत्तीस रुपये था। नवंबर में यह 2000 का हुआ और दिसंबर में 2101 रुपये का हो गया। जनवरी में यह फिर सस्ता हुआ और फरवरी 2022 को और सस्ता होकर 1907 रुपये पर आ गया। अगर घरेलू एलपीजी सिलेंडर की बात करें तो अभी दिल्ली मुंबई में करीब नौ सौ रुपये, कोलकाता में नौ सौ छब्बीस रुपये और चेन्नई में नौ सौ सोलह रुपये में मिल रहा है। इसमें 14.2 किलो गैस होती है। तेलंगाना में अगले चुनाव के लिए सीएम के चंद्रशेखर राव की तेलंगाना राष्ट्र समिति चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की सेवाएं लेने पर विचार कर रही है। इन अटकलों के बीच प्रशांत किशोर ने तेलंगाना के जयशंकर भूपालपल्ली जिले में कालेश्वरम परियोजना का दौरा किया। प्रशांत किशोर के साथ अभिनेता प्रकाश राज भी थे, जिन्हें मोदी सरकार का बड़ा आलोचक माना जाता है। प्रकाश राज ने 2019 में बेंगलुरु सेंट्रल सीट से निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर लोकसभा का चुनाव लड़ा था। टीआरएस या राज्य सरकार में से किसी ने भी प्रशांत किशोर और प्रकाश राज की इस यात्रा से जुड़े मकसद पर किसी भी सवाल का जवाब नहीं दिया। सूत्रों ने कहा कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव के राष्ट्रीय स्तर पर एक प्रमुख भूमिका निभाने की मांग के साथ प्रशांत किशोर को सलाहकार के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। तेलंगाना दौरे के दौरान प्रशांत किशोर और प्रकाश राज विशाल मल्लाना सागर जलाशय समेत कालेश्वरम परियोजना के तहत बनाए गए अन्य जलाशयों का भी दौरा किया। इससे पहले प्रकाश राज पिछले हफ्ते मुंबई में भी मौजूद थे, जब सीएम के सी राव ने maharashtra के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से मुलाकात की थी। हालांकि तेलंगाना की राजनीति में प्रकाश राज क्या-क्या भूमिका निभाने जा रहे हैं, यह अभी तक स्पष्ट नहीं है। वहीं पिछले सप्ताह प्रशांत किशोर ने भी बिहार के सीएम नीतीश कुमार से मुलाकात की थी।
मोदी सरकार की ओर से डीए एरियर को लेकर बड़ी जानकारी दी गई है। केंद्र कर्मचारी लंबे समय से डीए एरियर का इंतजार कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सरकार कर्मचारियों के डीए का वन टाइम सेटलमेंट करेगी, यानी केंद्रीय कर्मचारियों के अकाउंट में करीब 18 महीने का एरियर एक साथ ट्रांसफर किया जाएगा। हालांकि इस पर सरकार की तरफ से कोई बयान नहीं आया है, लेकिन इस पर विचार विमर्श चल रहा है। नेशनल काउंसिल ऑफ जेसीएम के सचिव शिवगोपाल मिश्रा के मुताबिक कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग और वित्त मंत्रालय, व्यय विभाग के अधिकारियों के साथ जेसीएम की ज्वाइंट मीटिंग जल्द ही की जाएगी। उम्मीद है कि इस मीटिंग में कर्मचारियों के लटके हुए डीए एरियर पर चर्चा होगी। चुनावी दौर में सरकार डीए एरियर को लेकर कोई बड़ा अपडेट दे सकती है। अगर 18 महीने का पेंडिंग डीए का पेमेंट किया गया तो कई सरकारी कर्मचारियों के अकाउंट में 2 लाख रुपए से भी ज्यादा मिल सकते हैं। लेवल 1 के कर्मचारियों का डीए बकाया ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपए से सैंतीस हजार रुपए के बीच होगा। वहीं लेवल 13 के कर्मचारियों को एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपए से दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपए डीए एरियर के तौर पर मिलेगा। सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को डीए दिया जाता है। ये कर्मचारियों को उनके रहने के खर्च में मदद करने के लिए दिया जाता है।
यूक्रेन संकट गहराता जा रहा है, ऐसे में वहां पर फंसे भारतीयों की चिंता बढ़ रही है। इसको लेकर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी ने सोमवार को फिर से उच्च स्तरीय आपात बैठक बुलाई। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, ज्योतिरादित्य सिंधिया, किरण रिजिजू और जनरल वीके सिंह को यूक्रेन के पड़ोसी देशों में भेजा जा सकता है। यह मंत्री निकासी मिशन के लिए अन्य देशों के साथ समन्वय स्थापित करेंगे और वहां फंसे भारतीय छात्रों की मदद करने का काम करेंगे। भारतीय छात्र की निकासी के लिए सरकार की ओर से ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की गई थी। इस मिशन के तहत अभी तक 5 फ्लाइट यूक्रेन में फंसे छात्रों को लेकर दिल्ली लौट चुकी है। सोमवार की सुबह ही एक फ्लाइट दो सौ उनपचास छात्रों को लेकर दिल्ली पहुंची। इससे पहले 26 फरवरी को एक और 27 फरवरी को 3 फ्लाइट दिल्ली लौटी थी। इन्हें रोमन, इन्हें रोमानिया के रास्ते दिल्ली लाया गया है। अब तक करीब 1100 छात्रों को यूक्रेन से निकाला जा चुका है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत के बयान के मुताबिक छात्रों और अन्य लोगों को मिलाकर करीब 20,000 से भी ज्यादा भारतीय यूक्रेन में रहते हैं। भारत ने कहा था कि सभी भारतीय नागरिकों की सुरक्षित निकासी हमारा प्रयास है। अभी तक करीब 18,000 भारतीय यूक्रेन में फंसे हुए हैं।
यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों और नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा अभियान शुरू किया गया है। एक छात्र ने बताया कि तिरंगा देख हमें छोड़ दिया गया। वहीं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की जिद देश के अरबपतियों पर भारी पड़ती जा रही है। अभी तक उन्हें 126 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान उठाना पड़ा है। तो बेलारूस ने संवैधानिक जनमत संग्रह करके अपने गैर परमाणु स्टेटस को खत्म कर दिया है। इससे रूसी परमाणु हथियारों को उसके इलाके में रखा जा सकता है। इस बीच रूस की सेना तेजी से यूक्रेन की राजधानी कीव पर हमला कर रही है। यह हमले का पांचवा दिन है।
उधर ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड प्रांत में हजारों लोगों को अपने घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर जाने को कहा गया है। देश के पूर्वी तट पर भारी बारिश ने दर्जनों शहरों में बाढ़ जैसे हालत पैदा कर दिए है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
रूस के हमले के बाद यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों और नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा अभियान शुरू कर दिया गया है। यूक्रेन के अलग अलग शहरों में फंसे छात्र सुरक्षित स्थान की तलाश में सीमाई देशों पर पहुंच रहे हैं, जहां से भारतीय दूतावास उन्हें निकालने की कोशिश में लगी है। रोमानिया सीमा पर फंसे एक छात्र से जब पूछा गया कि यूक्रेन से रोमानिया सीमा तक पहुंचने में उन्हें किस तरह की परेशानी हुई, तो उन्होंने बताया कि इंडियन झंडे की वजह से यहाँ तक आने में कोई समस्या नहीं आई, क्योंकि रूस और यूक्रेन के साथ भारत के रिश्ते अच्छे हैं। इस बीच विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने बताया कि यूक्रेन में फंसे भारतीय स्टूडेंट्स को लेकर छठी फ्लाइट बुडापेस्ट हंगरी से भारत पहुंच गई है। इसमें 240 लोग सवार थे। यह फ्लाइट दिल्ली पहुंची है। अब तक 1636 स्टूडेंट्स को यूक्रेन से भारत लाया जा चुका है। वहां फंसे अन्य नागरिकों को पड़ोसी देशों की सीमाओं पर स्थित विभिन्न ट्रांजिट पॉइंट के माध्यम से बाहर निकालने का प्रयास जारी है। विदेश सचिव ने कहा कि सीमा पार करके हंगरी और रोमानिया में दाखिल होना आसान है, लेकिन पोलैंड की सीमा पर स्थित सभी ट्रांजिट पॉइंट युद्ध के कारण यूक्रेन छोड़ रहे देश और विदेशी नागरिकों की भीड़ के कारण जाम हो गए हैं। हंगरी, रोमानिया और स्लोवाकिया की सीमाओं के पास रह रहे भारतीय नागरिकों को चरणबद्ध तरीके से बॉर्डर पॉइंट तक पहुंचाया जा रहा है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की जिद देश के अरबपतियों पर भारी पड़ती जा रही है। अभी तक उन्हें 126 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान उठाना पड़ा है। एक रिपोर्ट के अनुसार बीते 16 फरवरी के बाद से रूस और यूक्रेन संकट के कारण देश के 116 अरबपतियों को 126 अरब डॉलर से अधिक का नुकसान हो चुका है। अगर ये युद्ध और आगे खींचता है तो इनकी दौलत में और भी गिरावट आएगी। यूक्रेन पर हमले के ऐलान के साथ ही गुरुवार को शेयर बाजार के लिए ब्लैक मंडे के बाद सबसे बुरा दिन रहा और देश का शेयर बाजार भरभरा कर गिर गया। इस गिरावट की वजह से एक दिन में ही रूसी अरबपतियों की संपत्ति में बड़ी गिरावट आई। युद्ध का असर सिर्फ शेयर बाजार पर ही नहीं पड़ा, बल्कि इसके असर से रूसी करेंसी रूबल का भी बुरा हाल हो गया और इसने अपने सर्वकालीन निचले स्तर को छू लिया। एक और जहां युद्ध रूस के सबसे अमीरों को कंगाल बनाता जा रहा है, वहीं दूसरी ओर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने रविवार को क्रेमलिन में एक बैठक के दौरान देश के शीर्ष व्यापारिक नेताओं से कहा कि जो हो रहा है वह बेहद जरूरी है। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा बुलाई गई इस बैठक में देश के कम से कम तेरह शीर्ष अरबपति मौजूद थे। पुतिन ने उनसे कहा कि हमारे पास अन्यथा करने का कोई मौका नहीं बचा था। युद्ध के बीच बेलारूस ने एक बड़ा फैसला लिया है। उसने संवैधानिक जनमत संग्रह करके अपने गैर परमाणु स्टेटस को खत्म कर दिया है।
इससे रूसी परमाणु हथियारों को उसके इलाके में रखा जा सकता है। इसके साथ ही अब इस बात का अंदेशा बढ़ गया है कि रूस अब बेलारूस में अपने परमाणु हथियार रखकर यूक्रेन पर दबाव बनाएगा। पुतिन ने कल ही न्यूक्लियर डेटरेंट फोर्स को हाई अलर्ट पर रहने के निर्देश दिए थे। इस बीच यूक्रेन ने बेलारूस की सीमा पर रूस के साथ बातचीत करने पर सहमति जताई है। हालांकि यूक्रेन के विदेश मंत्री ने कहा है कि हम न आत्मसमर्पण करेंगे और न ही अपनी एक इंच जमीन छोड़ेंगे। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि मैंने रक्षा मंत्री और रूसी सशस्त्र बलों के प्रमुख को रूसी परमाणु प्रतिरोधी बलों को अलर्ट पर रखने का आदेश दिया है। पुतिन के बयान के लगभग उसी समय यूक्रेन ने घोषणा की कि वह बेलारूस के साथ अपनी सीमा पर रूस के साथ बातचीत करने के लिए तैयार है। यह निर्णय यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की और बेलारूस के नेता अलेक्जेंडर लुकाशेंको के बीच फोन पर हुई बातचीत के बाद लिया गया। वहीं राष्ट्रपति जेलेंस्की ने कहा कि मैं वास्तव में इस बैठक के परिणाम में विश्वास नहीं करता हूं, लेकिन उन्हें कोशिश करने दे ताकि बाद में यूक्रेन के एक भी नागरिक को इस बात का संदेह न रहे कि मैंने राष्ट्रपति के रूप में युद्ध को रोकने की कोशिश की थी। रूस की सेना तेजी से यूक्रेन की राजधानी कीव पर हमला कर रही है। यह हमले का पांचवा दिन है। यूक्रेन की सेना डटकर रूस का सामना कर रही है, लेकिन बताया जा रहा है कि उसके लिए यह बेहद मुश्किल दिन है। यूक्रेन की मदद के लिए यूरोपीय संघ ने हथियार भेजने का फैसला किया। वहीं यूक्रेन के मुद्दे को लेकर ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक बुलाई गई। पंद्रह सदस्यों में से ग्यारह ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में इसको लेकर चर्चा कराने का समर्थन किया है। वहीं यूक्रेन का दावा है कि उसने 4300 से ज़्यादा रूसी सैनिकों को मार गिराया है और 200 से ज़्यादा को युद्धबंदी बनाया गया है। यूक्रेन पर हमले के बाद एक तरफ पश्चिमी देश रूस की आलोचना कर रहे हैं तो दूसरी तरफ बेलारूस उसका साथ देने को तैयार है। बेलारूस रूस के साथ युद्ध में उतरने को भी तैयार है। अमेरिका के एक खुफिया अधिकारी ने कहा कि बेलारूस यूक्रेन पर हमला करने में रूस का पूरा साथ दे रहा है। इसी बीच रूस की सेना ने दुनिया का सबसे बड़ा विमान नष्ट कर दिया है। यूक्रेन के विदेश मंत्री ने इसकी जानकारी दी थी। A N two two five Mriya नाम के इस विमान को यूक्रेन की ही कंपनी ने बनाया था। यह दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो विमान था। खबर यह भी है कि रूस से बातचीत के लिए यूक्रेन का प्रतिनिधिमंडल बेलारूस पहुंचा है। यह बातचीत बेलारूस की सीमा पर होगी। रूस ने कहा है कि इस बातचीत के दौरान भी हमले नहीं रोके जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड प्रांत में हजारों लोगों को अपने घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर जाने को कहा गया है। देश के पूर्वी तट पर भारी बारिश ने दर्जनों शहरों में बाढ़ जैसे हालात पैदा कर दिए हैं। मौसम विभाग ने बारिश के जारी रहने की चेतावनी जारी की है। ऑस्ट्रेलिया की तीसरी सबसे बड़ी ब्रिस्बेन नदी उफान पर है और इसके आज सोमवार को चरम पर पहुंचने की आशंका के चलते पंद्रह हजार से ज़्यादा घरों को खतरा पैदा हो गया है। क्वींसलैंड में सबसे ज़्यादा नुकसान दक्षिण पूर्वी हिस्से में हुआ है, जहां एक हज़ार से ज़्यादा स्कूल बंद करने पड़े और पचास हज़ार घर बिना बिजली पानी के रह गए। कई जगहों पर बारिश ने पुराने रिकॉर्ड तोड़ दिए और एक ही दिन में महीने भर की बारिश झेली। लोगों का कहना है कि आमतौर पर ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर गर्मियों में ला नीना प्रभाव के चलते बारिश होती है। दक्षिणी गोलार्ध में पड़ने वाले ऑस्ट्रेलिया में इस वक्त गर्मी का मौसम है। भारी बारिश की आशंका के चलते न्यू साउथ वेल्स ने भी अपने कई शहरों में चेतावनी जारी करते हुए लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने की सलाह दी है। प्रशासन को मिली जानकारी के अनुसार कई पीड़ित घरों की छतों पर बैठे हैं और मदद का इंतजार कर रहे हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।